Hello, welcome to this video tutorial. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे VLOOKUP और MATCH Combination के पांच बेस्ट एग्जांपल्स। ये इंटरव्यू में मैक्सिमम पूछे जाते हैं कि एक सिंगल VLOOKUP और MATCH के कॉम्बिनेशन से मल्टीपल सेल वैल्यूज़ को हम कैसे ड्रैग करेंगे। तो यहाँ पे हमने पांच एग्जांपल को फाइंड किया है, लेके आए आपके लिए। फर्स्ट एग्जांपल हमारे पास एक डेटा सेट है और यहाँ पे देखिए हमारे पास first name, last name, email ID जो यहाँ पे है हमारे पास एक सिंगल फॉर्मूले से सारी वैल्यूज़ को पुल करेंगे। तो ये हमारे पास फर्स्ट एग्जांपल हो गया। सेकंड एग्जांपल है एक कमीशन कैल कैसे VLOOKUP की हेल्प से हम फाइंड करेंगे कि यहाँ पे सेल्स वैल्यू है और इसके हिसाब से जो कमीशन का चार्ट है कि इतनी सेल्स पे हम तीन परसेंट कमीशन देंगे या जो भी सेल्स हमने की है उसके हिसाब से इतना कमीशन देंगे। तो एक यहाँ पे एक चार्ट बना हुआ है और इस चार्ट के हिसाब से हम यहाँ पे कमीशन को फाइंड करेंगे और उसको कैलकुलेट करेंगे। तो ये काम VLOOKUP करेगा। थर्ड एग्जांपल हमारे पास है एक स्टूडेंट का यहाँ पे स्कोर कार्ड है और स्कोर के हिसाब से उसको ग्रेड असाइन करने हैं। तो यहाँ पे हमने नंबर के हिसाब से ग्रेड असाइन किए हुए हैं कि 73 से लेके 64 के बीच में जो भी नंबर होगा उसको डी ग्रेड मिलेगा और या यहाँ पे 85 से नीचे और 73 से ऊपर जो भी नंबर होगा उसको सी ग्रेड मिलेगा। तो इस तरह से VLOOKUP ऑटोमेटिकली इसको फाइंड करेगा। नेक्स्ट एग्जांपल हमारे पास है एग्जांपल नंबर फोर। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है कि डिपार्टमेंट के हिसाब से यहाँ पे ग्रुप को फाइंड करना है। ग्रुप हमारे यहाँ पे कॉलम फर्स्ट कॉलम में ग्रुप है, सेकंड कॉलम में डिपार्टमेंट है। तो डिपार्टमेंट के हिसाब से हमें ग्रुप को फाइंड करना है। ये फोर्थ एग्जांपल हो गया। फिफ्थ एग्जांपल हमारे पास है, यहाँ पे मल्टीपल वैल्यूज हैं। जो डेटा सेट आपको ब्लैंक यहाँ पे शो हो रहा है, जो सेल वैल्यूज ब्लैंक शो हो रही है, इनको हमें पुल करना है किसी दूसरी शीट से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पूरा डेटा सेट है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक कस्टमर आईडी है, उस कस्टमर आईडी के हिसाब से एक सिंगल फॉर्मूले से सारी वैल्यूज़ को पुल करेंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट एग्जांपल की तरफ जाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे हमने क्या करना है कि यहाँ पे जो आईडी है, आईडी के हिसाब से हमने सारी वैल्यूज़ को पुल करेंगे। इस आईडी की सारी वैल्यूज़ एक फॉर्मूले से पुल करेंगे। तो यहाँ पे आईडी हमने पहले से यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन बनाया हुआ है। ड्रॉप डाउन कैसे बनाते हैं, किसी भी सेल पे ड्रॉप डाउन बनाते हो उस सेल को सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद आप डेटा टैब में जाएंगे और डेटा वैलिडेशन पे क्लिक करेंगे। डेटा वैलिडेशन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आपको लिस्ट को सिलेक्ट करना है और इस रेंज पे, इस पूरी रेंज को आप सिलेक्ट कर दीजिए यहाँ पे जहाँ से जहाँ तक आपका डेटा है, और ओके प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पे लिस्ट बन जाएगी। यहाँ पे हमें क्या करना है, VLOOKUP का फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो वी एल टाइप करेंगे, VLOOKUP आ जाएगा। थोड़ा समझेंगे समझेंगे इसको कैसे ये काम करता है। फर्स्ट हमें कौन सी वैल्यू फाइंड करनी है, जो लुकअप वैल्यू हमारी है ये वाली है, क्योंकि इसकी हमें सारी वैल्यूज फाइंड करनी है। इसका first name, last name, email ID, इसी आईडी का हमें फाइंड करना है। तो ये हमारी लुकअप वैल्यू हो गई। सेकंड हमारे पास है टेबल एरे। टेबल एरे में इस पूरे डेटा सेट को हम सिलेक्ट कर देंगे।
और इसको F4 कर देते हैं, लॉक कर देते हैं और कॉमा डालेंगे। उसके बाद column index number, column index में देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, इस कॉलम की वैल्यू फाइंड करनी है, इसकी करनी है, इसकी करनी है, तो मल्टीपल कॉलम्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम यहाँ पे सिंपल सा MATCH Function यूज़ करेंगे। मैच में हम फर्स्ट नेम फाइंड करेंगे। फर्स्ट नेम कहाँ से फाइंड करेंगे, इस लिस्ट से फाइंड करेंगे, जो हेडर्स हमारे पास है इस यहाँ से फर्स्ट नेम फाइंड करेंगे। ब्रैकेट F4 कर देंगे लॉक करने के लिए और कॉमा डालेंगे। एग्जैक्ट फाइंड करना है और उसके बाद कॉमा डालेंगे, फिर एग्जैक्ट फाइंड करेंगे, फॉल्स सेलेक्ट करके एंटर मारेंगे। तो देखिए 645 जिसका भी आईडी होगा उसका जो नाम है वो जूली है। तो यहाँ पे देखिए 645 जूली। और इसको हम ड्रैग करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। यहाँ पे हमने इसकी फर्स्ट की वैल्यू फाइंड की है, नेक्स्ट सेल में लास्ट नेम फाइंड करेंगे, नेक्स्ट में ईमेल आईडी फाइंड करेंगे। तो इसको मॉडिफाई करना है। यहाँ पे ये सेल फिक्स रहेगी, जो यहाँ पे मैच कर रहे हैं, मैच में हम क्या करेंगे, कॉलम को फिक्स कर देंगे और रोज हमारी मूव होती रहेंगी। तो कॉलम के आगे हम डॉलर साइन लगा देंगे और रो जो है सिक्स है, सिक्स को फिक्स कर देंगे, फ्री कर देंगे। तो एंटर मारेंगे तो ये देखिए इसको डबल क्लिक करेंगे तो सारी वैल्यूज ऑटोमेटिकली हमारे यहाँ पे पुल हो जाएंगी। कोई सा भी नेम आपको, कोई सी भी एम्प्लॉय आईडी आप सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से सबसे फर्स्ट वाला सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए ये हमारे सारे नाम यहाँ पे पुल हो गए। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे देखिए जो इसका फॉर्मेट चेंज हो रखा है, तो इस फॉर्मेट को चेंज करने के लिए हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, होम टैब में जाएंगे, ये फॉर्मेट पेंटर से इस डेट को हमने यहाँ पे फॉर्मेट चेंज कर दिया। तो ये हमारा एक सिंगल फॉर्मूले से सारी वैल्यूज़ को हमने पुल कर दिया। सेकंड फॉर्मूला हमारा, सेकंड जो एग्जांपल हमारे पास है कमीशन को कैलकुलेट करना, तो एक डेटा ये हमारे पास है, यहाँ पे सेल्स वैल्यू है और इस सेल्स वैल्यू के हिसाब से कमीशन को कैलकुलेट करना कि इतनी अगर सेल हुई है तो कितना कमीशन बनता है। तो कमीशन का चार्ट हमने ये सेट किया हुआ है। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, VLOOKUP का फॉर्मूला लगाएंगे और इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पे लुकअप वैल्यू हमारी ये वाली होगी, टेबल अरे, टेबल एरिया का ये होगा टेबल अरे। इसको हम लॉक कर देते हैं क्योंकि ये हर बार यही टेबल अरे यूज़ करेंगे। कॉलम नंबर कमीशन हमारी सेकंड कॉलम में है और यहाँ पे हम एग्जैक्ट मैच नहीं करेंगे, अप्रोक्सीमेट मैच करेंगे क्योंकि हमें मल्टीपल यहाँ पे वैल्यूज़ फाइंड करनी है। जैसे यहाँ पे देखिए 75 से लेकर 50,000 के बीच में जो भी सेल होगी सबको 3% मिलेगा, ठीक है। यहाँ जैसे one seventy five thousand, one hundred and seventy five thousand से लेकर नीचे तक 125,000 के बीच में जो भी सेल्स वैल्यू होगी उसको 6% कमीशन मिलेगा। तो यह मल्टीपल नंबर के लिए 6% असाइन है। यहाँ पे हमें क्या करना है, इसको थोड़ा चेंज करते हैं, सी की जगह में सी कॉलम को फिक्स कर देंगे और रो को फ्री कर देंगे, 6 को फ्री कर देंगे। इसको नीचे ड्रैग करते हैं तो ये हमारे रिजल्ट यहाँ पे आ गए। अब हमें कमीशन कैलकुलेट करने के इज इक्वल टू करेंगे this cell into this cell, तो ये हमारी कमीशन कैलकुलेट हो गई। ऐसे मानेंगे डबल क्लिक तो सारी हमारी सेल्स वैल्यू के हिसाब से कमीशन कैलकुलेट हो गई। ये सेकंड एग्जांपल है। थर्ड एग्जांपल हमारे पास है, यहाँ पे स्टूडेंट का स्कोर कार्ड है और इस स्कोर के हिसाब से जो उसको मिला है उसके हिसाब से ग्रेड असाइन करना है। तो यहाँ पे हम देखिए क्या करेंगे, VLOOKUP फार्मूला यूज़ करेंगे, VLOOKUP, और इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। टेबल अरे हमारा ये वाला होगा, कॉमा ब्रेक इसको लॉक कर देंगे, कॉमा डालेंगे, हमारा ग्रेड सेकंड कॉलम है तो टू प्रेस करेंगे और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच हम नहीं करेंगे, हम अप्रोक्सीमेट मैच करेंगे, टैब मारेंगे तो यहाँ पे देखिए वी ग्रेड हो गया। तो अप्रोक्सीमेट मैच यहाँ पे वही होगा, 73 से नीचे जो भी हमारे नंबर्स होंगे 64 से ऊपर सबको डी ग्रेड मिलेगा। तो मल्टीपल नंबर के लिए एक ग्रेड है, तो इसलिए हम यहाँ पे अप्रोक्सीमेट मैच करेंगे। और यहाँ पे भी थोड़ा सा मॉडिफाई कर देते हैं, इसको जी को कॉलम को फिक्स कर देते हैं, रो को फ्री कर देंगे। तो इसको अगर आप ड्रैग करेंगे नीचे को तो जो हमने यहाँ पे कॉलम असाइन हो रखे हैं, मतलब जो ग्रेड असाइन हो रखे हैं, यहाँ पे जो ग्रेड आपको दिख रहे हैं ये हमने नेस्टेड फंक्शन से किए, नेस्टेड इफ से, जो कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड होते हैं और लेंथी होते हैं, तो वो थोड़ा सूटेबल नहीं है। VLOOKUP is best example for this kind of, ये जो हम कर रहे हैं ग्रेड फाइंड करने के लिए, तो VLOOKUP बेस्ट एग्जांपल है, क्योंकि नेस्टेड एग्जांपल जो होते हैं बहुत लेंथी होते हैं और कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, कभी अगर थोड़ी सी गलती हो जाए तो ये भी वर्क नहीं करते। फोर्थ नंबर एग्जांपल पे क्या करेंगे हम, डिपार्टमेंट के हिसाब से हमें एक ग्रुप को फाइंड करना है। तो ग्रुप हम कहाँ से फाइंड करेंगे, इस टेबल से फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, देखिए एक चीज़ हमें ध्यान देनी है यहाँ पे कि जो VLOOKUP है हमेशा लेफ्ट से राइट को वैल्यू को फाइंड करता है, मतलब कि जेनेट की वैल्यू सेकंड कॉलम में क्या है, थर्ड कॉलम में क्या है, फोर्थ में क्या है। लेकिन अगर ये फाइंड नहीं कर सकते कि जो फोर्थ कॉलम में जो वैल्यू है वो थर्ड कॉलम में उसकी वैल्यू क्या है, सेकंड कॉलम में क्या है और फर्स्ट कॉलम में क्या है, तो इस डायरेक्शन में वर्क नहीं करता। लेकिन हमें क्या करना है, जो हमारी टेबल दे रखी है हमें इसकी वैल्यू इधर को फाइंड करनी है। तो इस डेटा को हम क्या करेंगे, इसको पुल करके यहाँ पे लेके आ जाएंगे। तो अब देखिए राइट साइड को वर्क करेगा। अब हम सिंपल सा VLOOKUP फार्मूला लगाएंगे अपना, और VLOOKUP में इस वैल्यू को फाइंड करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। ये हमारा टेबल एरिया हो गया, इसको लॉक कर देते हैं, कॉमा डालेंगे। सेकंड कॉलम में ग्रुप है और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच करेंगे, फॉल्स सेलेक्ट करके। तो यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर देते हैं, एफ को फ्री कर देंगे और जो पाँच नंबर रो है उसको एफ को लॉक कर देंगे और पाँच नंबर रो को हम लॉक कर देते हैं। तो इस तरह से देखिए ग्रुप हमारे असाइन हो गए। सेल्स जहाँ पे भी होगा ए ग्रुप, यहाँ पे देखिए ए ग्रुप हो गया। मार्केटिंग जहाँ पे भी होगा ए ग्रुप, और उसके अलावा फुलफिलमेंट सपोर्ट यहाँ पे बी ग्रुप। ऑटोमेटिकली देखिए इसने सपोर्ट को फुलफिलमेंट को बी ग्रुप दिया, ये भी फुलफिलमेंट है बी ग्रुप, तो ऑटोमेटिकली इसने वैल्यूज़ को फाइंड कर दिया, ग्रुप फाइंड कर दिया। Fourth number example complete. Fifth number example में जाइए, यहाँ पे देखिए हमारे पास ब्लैंक वैल्यूज़ पड़ी हुई है और ये वैल्यूज हमें पुल करनी है कहाँ से, नेक्स्ट शीट से।
तो इसमें सारा डेटा पड़ा हुआ है। कस्टमर आईडी हमारे पास यहाँ पे है, फिफ्थ नंबर एग्जांपल पे देखिए कस्टमर आईडी है। कस्टमर आईडी के हिसाब से हमें सारी वैल्यूज़ को पुल करना है। तो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस डेटा को बार बार हमें यहाँ पे ना आना पड़े और इसे ड्रैग ना करना पड़े, तो हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे दो नेम रेंज बनाए हैं। फर्स्ट है कस्टमर डेटा और सेकंड है हमारे पास हेडर्स। तो देखिए इन दोनों को हम यूज़ करेंगे अपने VLOOKUP फॉर्मूले के अंदर। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या करना है, इज इक्वल टू लगाएंगे VLOOKUP. VLOOKUP के बाद देखिए लुकअप वैल्यू हमारे क्या है, ये सेल वैल्यू हमारी लुकअप है, जो हमारा यहाँ पे कस्टमर आईडी है वो लुकअप वैल्यू हो गई। और उसके बाद हम कॉमा डालेंगे टेबल एरे। टेबल एरे में सेकंड शीट में हमने जो कस्टमर डेटा जो हमने बनाया वो हमारा टेबल एरे हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, MATCH Function यूज़ करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे मैच करना है, अपने लास्ट नेम को फाइंड करना है। कहाँ से मैच करेंगे, हेडर से। जो हमने नाम नेम रेंज क्रिएट किया था तो वो उसको हम यहाँ पे हेडर को सिलेक्ट करेंगे, एग्जैक्ट मैच को ज़ीरो को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा डालेंगे और यहाँ पे एग्जैक्ट मैच सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे दोबारा ब्रैकेट लगाएंगे, तो यहाँ पे देखिए हमने ब्राउन को सिलेक्ट कर दिया। अब इसको हम नीचे ड्रैग करेंगे जैसे, तो देखिए हमारी एरर्स आ रही है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, दोनों को डिलीट करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे हमें क्या मॉडिफाई करना है। तो जैसे हमने यहाँ पे लास्ट नेम फाइंड किया, नेक्स्ट में फर्स्ट नेम फाइंड करेंगे। तो अब यहाँ पे थोड़ा मॉडिफिकेशन करना होगा। यहाँ पे सी सिक्स की जगह में सी को हम फिक्स कर दीजिए और जो रो है उसको हम फ्री कर देंगे, सॉरी रो को फ्री कर देंगे, रो के आगे डॉलर साइन नहीं होना चाहिए। तो सिक्स को हमने फ्री कर दिया और सी कॉलम को फ्रीज कर दिया, लॉक कर दिया। अब दूसरा हमारे MATCH Function, मैच में क्या करेंगे, इसको जैसे इसने पहले लास्ट नेम को फाइंड किया, अब फर्स्ट नेम को फाइंड करेगा, तो ये रो नंबर सेम रहेगी लेकिन कॉलम हमेशा चेंज होते रहेंगे। पहले कॉलम ई कॉलम में वैल्यू थी, अब एफ कॉलम में आएगी, फिर जी कॉलम में आएगी, तो कॉलम हमारा मूव होता रहेगा लेकिन जो रो रहेगी वो फिक्स रहेगी। मतलब कि ई के आगे हमें डॉलर साइन हटाना है और पाँच के आगे जो हमारी रो नंबर फाइव है उसके आगे डॉलर साइन लगाना है। एंटर मारिए, आपका कंप्लीट हो गया। इसको ड्रैग करते जाइए जहाँ तक भी आपकी वैल्यू है। तो देखिए इसने सारा जो रिकॉर्ड है सिंगल फॉर्मूले से ड्रैग कर दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको, इसको लेके जाए लास्ट तक और यहाँ से लेके डबल क्लिक कीजिए तो सारी वैल्यू, सारे रिकॉर्ड्स आपके विद इन अ सेकंड या एक सेकंड से कम टाइम में यहाँ पे पुल हो जाएंगे। तो पांच बेस्ट एग्जांपल थे VLOOKUP प्लस मैच के, ऑसम एग्जांपल हैं और बहुत इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। ये कॉम्प्लिकेटेड हैं और थोड़ा लॉजिकली भी हैं, इसलिए इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो उस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको चाहते हैं कि दोस्तों को भी इस वीडियो को दिखाएं तो शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे वीडियो के साथ आगे। फ़िलहाल के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।